आज मैं आपको एक ऐसे coins के बारे में दिखाने वाली हूँ जिस पर BTS का लोगो बना है। देखने के बाद शायद आपको लगा होगा कि ये फेक न्यूज़ है और ये coins भी फेक है, लेकिन हम आपको बता दें कि टेन एंड हंड्रेड परसेंट सच है। अगर आप इस coins की सच्चाई जानना चाहेंगे तो video को पूरा देखें, आपको पता चल जाएगा। तो हाल ही में BTS की कंपनी hybe ने KOMSCO, जिसे हम साउथ कोरिया मिंट के नाम से भी जानते हैं, उनके साथ कोलैब किए हैं। ये कंपनी 1969 में स्थापित की गई थी, जिसकी ऑनर साउथ कोरिया के गवर्नमेंट ही है। इसने हाल ही में BTS की कंपनी hybe से कोलैब कर BTS के लोगो का सिंबल बना हुआ एक coins बनाए हैं। इस coins को market में BTS की टेंथ एनिवर्सरी यानी कि 12 जून 2023 को रिलीज की जाएगी। इस coins को देखने के बाद आप लोग भी सोच रहे होंगे चलो मैं खरीदूंगा, लेकिन रुकिए, पहले इसका प्राइस तो जान लें। वन के यूएस के डॉलर से लेकर थ्री के यूएस के डॉलर है, यानी इसे इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करें तो एट्टी टू लाख से शुरू होकर दो करोड़ फोर्टी एट लाख तक है।
रुको जरा, सबर करो।
फिर भी कुछ रिच आदमी इस coins को खरीद रहे हैं। हालांकि हम तो न्यू ईयर्स की पार्टी करने के लिए भी पैसे नहीं जुटा पा रहे हैं। और ये रिच आदमी कौन है जो इतने महंगे एक्सपेंसिव BTS के लोगो बना हुआ coins खरीद रहे हैं। लेकिन कोरियन गवर्नमेंट ने ये अच्छा तरीका ढूंढा है कि जब BTS मिलिट्री में सभी चले जाएंगे और जब तक सभी मिलिट्री में रहेंगे तब तक गवर्नमेंट को कुछ इनकम coins से आता रहेगा। वैसे क्या आप लोग भी BTS के लोगो बना हुआ coins खरीदने के बारे में सोच रहे हैं या नहीं, कमेंट में ज़रूर बताएं। एंड साथ ही जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि BTS के बारे में न्यू न्यू जानकारी आपको मिलती रहेगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टेक केयर।